तो दोस्तों, पिछले हफ्ते ही हमारे सामने Guardians of Galaxy Vol. 3 का ट्रेलर आया, जिसे देखकर हमें ऐसा लग रहा है कि हम एक या एक से ज़्यादा गार्डियंस को खो देंगे, पर वो कौन होंगे ये कोई नहीं जानता सिवाय हमारे। Marvel Studios अगर किसी चीज़ के लिए जाना जाता है तो वो है ज़बरदस्त असेंबल्स और धमाकेदार थर्ड पार्ट देने में, जैसे Thor Ragnarok, Captain America Civil War, Iron Man 3 और स्पाइडरमैन नो वे होम। और अब बारी है गार्डियंस की तीसरी मूवी की। इसका ट्रेलर भरा हुआ है अतरंगी एलियंस, एक बैक स्टोरी के हिंट और कुछ नए और खतरनाक विलन्स से, जो कि हर गार्डियंस मूवी में हम देखते आ रहे हैं। पर यहाँ दूसरी टाइमलाइन की Gamora भी है, जो कि ट्रेलर के एक पॉइंट पर हमें गार्डियंस के साथ वापस आते हुए दिख भी रही है। और ओवरऑल थीम को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि ये मूवी हमें अच्छा खासा रुला कर जाएगी। तो आइए इन सब के बारे में डिटेल में बात करते हैं। तो दोस्तों, मैं हूं Aman सिन्हा और आज मैं Breakdown करने जा रहा हूं Guardians of the Galaxy Vol. 3 के ऑसम ट्रेलर का। मैं आपको पहले ही वार्न कर देता हूं कि हर Breakdown की तरह इस Breakdown में भी चीजें बहुत डिटेल में डिस्कस करी जाएंगी, तो अपने रिस्क पर ही आगे बढ़े। बाद में कमेंट में ये मत कहना कि भाई पूरी मूवी बता देते। तो दिल दहला देने वाले और धरती हिला देने वाले स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो ट्रेलर शुरू हो रहा है Marvel Studios के लोगों के साथ, जो कि हमें दिख रहा है ऑसम मिक्स वॉल्यूम 1 और वॉल्यूम 2 के कैसेट प्लेयर जैसा। अब ये अजीब बात है क्योंकि Guardians of the Galaxy Vol. 2 के एंड में पीटर को इस टेप की कोई जरूरत नहीं थी, बल्कि उसे क्रैगलिन ने ज्यून पोर्टेबल मीडिया प्लेयर दिया था, जिसको पीटर आगे इस ट्रेलर में भी यूज कर रहा है। इन सबके ऊपर जब म्यूजिक प्लेयर की बात हो रही है तो ट्रेलर के बैकग्राउंड में जो गाना आपको सुनाई दे रहा है वो है स्पेस हॉक का इन द मीन टाइम। ये बहुत बढ़िया गाना है, आप जाके सुनो। इन ट्रेलर में सुनाई देने वाले गानों के लिरिक्स मूवी के बारे में आपको बहुत सारी चीजें बताती हैं। तो ट्रेलर की शुरुआत में हमें पीटर दिखता है अपनी नई शिप में, वो शिप जो हमें दिखी थी हाल फिलहाल आई Guardians of the Galaxy holiday special में, जिसमें बैठकर मैंटिस और Drax अर्थ पर आए थे। ये थोड़ी सोचने वाली बात है क्योंकि पीटर की पुरानी शिप बेनेटार हमें थॉर लव एंड थंडर तक तो दिखी ही थी, हालांकि उस मूवी से लेकर Guardians of the Galaxy Vol. 3 तक थोड़ा टाइम बीत चुका है। इसका इंडिकेशन आपको ग्रूट की ग्रोथ से मिल सकता है। इन सबके ऊपर शायद आपने ध्यान ना दिया हो तो अभी तक गार्डियंस दो बार शिप्स को अपग्रेड कर चुके हैं। पहले गार्डियंस के पास रेवेजर्स की मिलानो थी, फिर इन्फिनिटी वॉर से हमें बेनेटार दिखने लगी और अभी गार्डियंस जो शिप यूज कर रहे हैं उसका नाम है बाउई। तो यहाँ ट्रेलर की शुरुआत में अभी भी ब्लिप की बात हो रही है कि गार्डियंस ब्लिप की वजह से कुछ वक्त से गायब थे, पर गैलेक्सी को अपने गार्डियंस की जरूरत तो पड़ती है। अब पता नहीं लव एंड थंडर से लेकर अभी तक कितना टाइम बीत चुका है, क्योंकि लव एंड थंडर में ही हमने देखा था कि गार्डियंस के पास कितने डिस्ट्रेस सिग्नल आए थे। और बेशक गार्डियंस के पास बेस्ट टैक्टिशियंस, फाइटर्स और एनहांस्ड बीइंग्स हैं, पर तब भी उन्हें इतने सारे मैटर्स को हैंडल करने के लिए थोड़े और जबरदस्त एनहांस्ड इंडिविजुअल चाहिए, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो ब्लिप के बाद तो गार्डियंस हद से ज्यादा बिजी चल रहे होंगे। इन सबके ऊपर गार्डियंस का कॉस्ट्यूम और ऑसम और कॉमिक एक्यूरेट लग रहा है, जो कि इंस्पायर्ड है 2008 के Guardians of the Galaxy run से। तो गार्डियंस इस जगह आए हुए हैं जो कि दिखने में अर्थ जैसी लग रही है, पर ये अर्थ नहीं है। पहली बात, यहाँ की गाड़ी और लोगों के कपड़े देखकर ऐसा लग रहा है कि ये एटीज़ में जी रहे हैं। प्लस इनके जानवरों वाले चेहरे से क्लियर है कि यहाँ एवोल्यूशन अर्थ से अलग तरीके से हुआ है। जैसे अर्थ पर इंसानों का एवोल्यूशन बंदरों से हुआ है, वैसे इस प्लेनेट पर सारे जानवर ही एक साथ इवॉल्व हुए हैं या फिर इन्हें इवॉल्व किया गया है, जिसका रिजल्ट है ये।
और यहाँ भी ड्रैक्स से कंट्रोल नहीं हुआ खुद पर। आगे हम पीटर को देखते हैं अपनी शिप बाउई में अपने ज्यून को सुनते हुए। वो थोड़ा दुखी लग रहा है। अब इसका कोई सेंस बन नहीं रहा, क्योंकि वो पीटर ही था जिसे थॉर को सिखाया कि असली खुशी कहाँ है, पर शायद पीटर अभी भी कुछ ढूंढ रहा है। इसके अगले शॉट में हम मैंटिस को बोलते हुए सुनते हैं कि don't forget where we came from. अब ऐसा लग तो रहा है कि वो ऐसा ड्रैक्स से कह रही है, पर इन दोनों की ओरिजिन की टाइमिंग अलग-अलग थी। प्लस मैंटिस को तो ये भूल ही जाना चाहिए कि वो कहाँ से आई थी। आई I mean mean, यही रीज़न था कि वो हॉलीडे स्पेशल में पीटर को बता नहीं रही थी कि वो उसकी बहन है। अगले शॉट में हम बेबी रॉकेट को देखते हैं जिसे कोई एक्सपेरिमेंट के लिए बाहर निकाल रहा है। ये हाथ है हाई एवोल्यूशनरी का, क्योंकि वही है रॉकेट का क्रिएटर और मोस्ट प्रोबेबली इस मूवी का विलन भी। इसके बारे में हम ज़्यादा डिटेल में अभी थोड़ी देर में बात करेंगे। तो ये चीज़ क्लियर है कि मूवी में रॉकेट की ओरिजिन को एक्सप्लोर किया जाएगा और ये बहुत ज़रूरी भी है। पहली मूवी में हमें रॉकेट ने खुद हिंट दिया था अपनी ओरिजिन के बारे में कि कैसे उसे तोड़ जोड़ कर लिटरली टॉर्चर करके ऐसा बनाया गया, और दूसरी गार्डियंस मूवी में भी वो यॉन्डू से अपने पेन के बारे में बात करता है। तो वही चीज़ें हमें ज़्यादा क्लियरली इस मूवी में दिखेंगी। हमें रॉकेट की लव इंटरेस्ट जो कि कॉमिक में उसकी सोलमेट है, लाइला द ऑटर भी हमें इसी मूवी में दिखेगी। कॉमिक्स में लाइला वारिस होती है सबसे बड़ी toy making empire Mayhem Mechanics की, जो कि एग्जिस्ट करता है हाफ वर्ल्ड पर। अगले शॉट में हम गार्डियंस को देख सकते हैं इन कलरफुल आउटफिट्स में, जिसे फैंस पहले कह रहे थे कि इंस्पायर्ड है अमंग अस से, पर जेम्स गन ने हाल फिलहाल ही कंफर्म किया कि इंस्पायर्ड है 1968 की हिट फिल्म 2001 स्पेस ओडिसी से। आप सिमिलैरिटी देख ही सकते हैं। तो ये इंस्पिरेशन तो ठीक है, पर गार्डियंस यहाँ कर क्या रहे हैं और ये जगह जो कि ओवरऑल ऐसी दिखती है वो कौन सी जगह है? कुछ फैंस के हिसाब से हाई एवोल्यूशनरी का हेडक्वार्टर है, पर रिसेंटली एक फैन थ्योरी सामने आई जिसमें कहा गया कि ये ईगो द लिविंग प्लेनेट है जो कि मरा नहीं है। ये उसका इवॉल्व वर्जन है सुपर ईगो, जिसे इवॉल्व किया है हाई एवोल्यूशनरी ने। हाई एवोल्यूशनरी जिसका पूरा नाम है डॉक्टर हर्बर्ट विंडम, वो एक साइंटिस्ट था जो कि जेनेटिक अल्टरेशन को लेकर ज़्यादा ही पागल था। इसके इनिशियल कामों का रिजल्ट था एनिमल्स को ह्यूमनॉइड फॉर्म में इवॉल्व करने का। शायद इसी का रिजल्ट हमने ट्रेलर की शुरुआत में देखा हो। इसके अलावा हाई एवोल्यूशनरी को क्लोनिंग पसंद नहीं है क्योंकि इसकी वजह से इवोल्यूशन रुक सकता है। तो इस जगह की वापस बात करें तो ये थ्योरी बहुत हद तक सच होती दिख रही है। सबसे पहली चीज़ है आसपास के मैटर और वाइट प्लेटफॉर्म्स। ऐसे ही मैटर और वाइट प्लेटफॉर्म्स हमने दूसरी गार्डियंस मूवी में ईगो पर देखे थे, जिससे क्लियर है कि ये लोग ईगो या सुपर ईगो के प्रिजन में कैद होंगे। प्लस शायद यहीं इन्हें Gamora मिलेगी। इन सबके ऊपर इस जख्मी ड्रैक्स पर गौर करें तो यही वो मेंबर है गार्डियंस का जिसे हम इस मूवी में खो सकते हैं। आप सोच के देखो, गार्डियंस Marvel की बड़ी फ्रेंचाइजीज में से एक है और इनमें जेम्स गन जो कि इस मूवी के बाद शायद ही कभी Marvel में वापस लौट कर आने वाले हैं, वो अगर किसी बड़े कैरेक्टर को मारकर चले गए तो कैसा लगेगा। प्लस ड्रैक्स के अलावा बाकी गार्डियंस के मेंबर्स कॉमिक्स में परमानेंट मेंबर्स है इस टीम के। कुछ फैंस का कहना है कि रॉकेट या पीटर क्विल इस मूवी में मारा जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता। रॉकेट और नल्ला I mean star Lord इस टीम के सबसे इंपॉर्टेंट मेंबर्स में से एक है। एक पल को Nebula और मैंटिस को हटाया जा सकता है, पर रॉकेट, पीटर और इवन ग्रूट को बिल्कुल भी नहीं। इन सब के ऊपर बात करें मूवी के प्रीमिस की, तो अगर आपने इसका प्रीमिस पढ़ा हो तो आपको पता चलेगा कि गार्डियंस नोवेयर को कलेक्टर से खरीदने के बाद इस जगह को एलियन रिफ्यूजीज के लिए रखना चाहते हैं। पर एक खतरनाक अटैक के बाद पीटर क्विल को गार्डियंस को एक डेंजरस मिशन पर ले जाना होगा ताकि वो अपने एक मेंबर को बचा सके, पर इस वजह से टीम टूट भी सकती है। अब हमें हॉलीडे स्पेशल से पता चल ही गया था कि गार्डियंस नोवेयर को खरीद चुके हैं, पर यहाँ जिस ब्रूटल अटैक की बात हो रही है वो अटैक मोस्ट प्रोबेबली है एडम वॉरलॉक की तरफ से, जिसे guardians of galaxy volume 2 के एंड में आयशा बना रही थी गार्डियंस से बदला लेने के लिए, और वो बदला लेने आ ही गया, वो भी एबेलिस्क मॉन्स्टर को लेकर, जिससे गार्डियंस ने लड़ाई करी थी उसी मूवी में। विल पोल्टर इस लुक में बहुत ज़बरदस्त लग रहे हैं और बहुत चांसेस है कि मूवी के एंड में ये गार्डियन थ्रेट गार्डियंस का मेंबर ही बन जाए, क्योंकि कॉमिक्स में एडम वॉरलॉक गार्डियंस के परमानेंट मेंबर्स में से एक है। हमें Gamora दिख रही है एक फोटोग्राफ हाथ में लिए हुए। अब ये Gamora अकेली बीइंग है इस पूरे एमसीयू में जो कि इस टाइमलाइन की नहीं है, और ये बात अजीब है कि Avengers ने इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए कोई मेजर नहीं लिया। शायद सबको लगा होगा कि टोनी के स्नैप ने उस टाइमलाइन के सारे बीइंग्स को धूल बना दिया, पर एक ज़हबारी बीइंग यहाँ बच गई। प्लस आगे के शॉट से बहुत क्लियर है कि ये Gamora गार्डियंस की मेंबर वापस बन जाएगी। वापस आए सुपर ईगो प्लैनेट वाली बात पर, तो ट्रेलर के एंड में पीटर एक बंदे को लेकर नीचे गिर रहा है। ट्रेलर में ये शक्ल क्लियर नहीं है, कुछ इसे हाई एवोल्यूशनरी कह रहे हैं, पर ऐसा लग रहा है कि ये कोई और है, शायद ये पीटर के पिता हो जिनसे वो बदला ले रहा हो किसी मेंबर के मरने का। पर ये जो जगह जहाँ से वो कूद रहा है वो वही जगह है जहाँ आगे के शॉट में ग्रूट और पीटर गोलियां चला रहे हैं। ये फेमस गार्डियन शॉट है जो कि हम फैंस लिटरली हर गार्डियंस मूवी में एक्सपीरियंस करते आए हैं। हालांकि मेरे हिसाब से पहली मूवी में ये शॉट ज़्यादा आइकॉनिक लग रहा था, पर इन सब के अलावा ऐसा लग रहा है कि गार्डियंस के बाकी मेंबर्स को भी टॉर्चर किया जाएगा, वो भी हाई एवोल्यूशनरी के द्वारा। आगे हम मैंटिस को रोते हुए देख सकते हैं। अब ये चीज़ Drax के मरने को और सॉलिडिफाई कर रही है, पर असली में क्या होगा ये तो हमें मूवी में ही पता चलेगा। तो दोस्तों ये था detail breakdown Guardians of the Galaxy volume 3 के ट्रेलर का, जो कि हमें दिखाया गया CCXP में। मैं उम्मीद करूंगा कि Marvel जल्दी से नोवा को भी इंट्रोड्यूस करे ताकि हम उसे फ्यूचर में गार्डियंस की टीम में देख पाएं। पर फिर भी उनसे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपके उसको नया फैक्ट इस वीडियो से रिलेटेड, तो प्लीज़ हमें कमेंट पर ज़रूर बताएं या हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें। हम हर जगह हैं। तो दोस्तों अगर आप गार्डियंस को कैप्टन Marvel के साथ Action में देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी सिविल वॉर 2 कॉमिक सीरीज रिकमेंड करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और इसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.